36 के बाद 46 का नया कलंक और इसके पीछे है टीम इंडिया के पाँच गुनाहगार। पहले दिन की हार की कहानी लिख दी गई है। सबसे पहले तो मैं टीम इंडिया के इन प्लेयर्स को बधाई देना चाहूँगा उनके इस शानदार खेल के लिए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप भारतीय क्रिकेट टीम के बड़े फैन हैं, उनसे बेहद प्यार करते हैं, लेकिन कई बार लगता है कि यह प्यार और यह सपोर्ट आपकी टीम डिजर्व नहीं करती है, क्योंकि एक बार फिर 36 के बाद 46 का कलंक देखने को मिला है। ऑस्ट्रेलिया में 36 पर नाक कटी थी और अब 46 पर हिंदुस्तान में। लेकिन कौन है इस हार के पाँच बड़े गुनाहगार, आइए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले गुनहगार हैं टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा। उन्होंने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और बतौर बल्लेबाज भी फ्लॉप रहे। सिर्फ दो रन बनाकर पेविलियन लौट गए, यानी कि बतौर कप्तान फेल, बतौर बल्लेबाज फेल और गेंदबाजी के दौरान भी टीम को संभालने में नाकाम। सबसे बड़े फेलियर साबित हुए रोहित शर्मा, जो कप्तानी के कोटे से टीम में बने हुए हैं। अगर वे कप्तान न होते तो शायद उनकी जगह किसी और को मौका मिल जाता। दूसरे गुनहगार हैं Virat Kohli. T twenty world cup 2024 में उनका प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा, बस एक पारी के अलावा जो कि वर्ल्ड कप के फाइनल में बनी थी। वर्ल्ड कप के बाद से उन्होंने अपना नया ठिकाना इंग्लैंड को बनाया है। जब भी भारत में कोई सीरीज होती है तो वह एक एनआरआई की तरह आते हैं, मैच खेलते हैं और वापस लंदन चले जाते हैं। यहाँ भी जीरो रन पर आउट होकर उन्होंने निराश किया। श्रीलंका और बांग्लादेश के खिलाफ भी फेल हुए और अब न्यूजीलैंड के खिलाफ भी बुरी तरह फ्लॉप हुए हैं। तीसरे गुनहगार हैं सरफराज खान। हर तरफ से आवाजें उठती हैं कि सरफराज को मौका मिलना चाहिए, लेकिन जब मौका मिला तो उन्होंने निराश किया। ईरानी ट्रॉफी में बड़े स्कोर बनाने वाले सरफराज इस चुनौतीपूर्ण विकेट पर जीरो रन पर आउट हो गए। जेम्स बॉन्ड की तरह शॉट मारने की कोशिश की, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया जैसी मुश्किल पिचों पर यह प्रदर्शन कैसे सुधारेंगे? चौथे गुनहगार हैं केएल राहुल। इस साल की शुरुआत में राहुल द्रविड़ ने उन्हें खिलाने के चक्कर में ईशान किशन का कैरियर लगभग खत्म कर दिया। दक्षिण अफ्रीका में राहुल को खिलाने के लिए उनसे कीपिंग करवाई, जिसमें एक मैच में सेंचुरी भी लगाई, लेकिन भारत लौटते ही वह फ्लॉप हो गए और अब फिर से कीपिंग नहीं कर रहे हैं। अपने घरेलू मैदान पर भी उन्होंने अपने बचपन से क्रिकेट खेला, वहां भी जीरो रन बनाकर आउट हो गए। स्वैग भले ही बरकरार हो, परफॉर्मेंस नहीं दिख रहा। पांचवें गुनहगार हैं रविंद्र जडेजा। गुजरात से आते हैं और उनका क्रिकेट से गहरा नाता है, लेकिन न्यूजीलैंड के खिलाफ उन्होंने जीरो रन बनाए और टीम की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उनसे उम्मीद थी कि वे टीम को बचाएंगे, लेकिन वह भी जल्दी पवेलियन लौट गए। ऐसा लगता है जैसे ऑस्ट्रेलिया में 36 पर ऑल आउट होने की याद को उन्होंने फिर से ताजा किया है। पहले भी टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया में मुंह काला करवा चुकी है और अपने घर पर अब 46 रन पर ऑल आउट होकर एक और कलंक जोड़ लिया है। वहां तो ऑस्ट्रेलिया की तेज गेंदबाजी के सामने भारतीय बल्लेबाज संघर्ष करते दिखे थे, लेकिन यहां घर में किस चीज से डर गए। 36 के बाद 46 का नया कलंक हमारे सूरवीर कप्तान रोहित शर्मा और उनके साथी खिलाड़ियों के नाम दर्ज हो गया है। यही है टीम इंडिया के पांच गुनहगार जिन्होंने फैंस की उम्मीदों पर पानी फेर दिया।